हेलो सुदेंट्स मैं 2P 2D एनिमेशन सॉफ्टर डाउंडूर्ट करने लगी थी तो सोचा कि आप लोगों के को इंस्टॉलेशन भी दिखा रहती हूं देखो मैंने यह इंस्टॉल कर लिया है 2P Dextrop ठीक है अब मैं इसको क्लिक किया तो जब मैं इसको क्लिक करूंगी तो यह ऐसे मुझे पूछेगा कि क्या do you want to allow this app मैं कहूंगी yes तो yes होने के बाद वो आएगा भी स्क्रीन पर आजाओ आजाओ देखो यह देखो यह आगया ठीक है क्या लिखावा है setup 2P Tube Dext ठीक है अब वो कह रहा है कि मैं seat में program files में कर दूं मैं कहूंगी next फिर यह इसका नाम दे दिया है मैं कहूंगी next फिर install simple दो बार next next किया और फिर install कर रहे हैं तो देखो सारी files 2P 2D animation software है जो की chapter 6 है class 7 में एक नया तरीके का software है for childrens and adults for doing the animations तो अभी मैं install करके देखते हैं ठीक है यह finish हो गया है अब हम जैसी finish करेंगे तो शायद वो pop-up होके आए यह देखो यह pop-up होके आगया है 2P 2D यह क्या है basically यह open source animation software है यह provide करता है हमें images और videos को सब करने लिए यह देखो tip दिया बाहा है ठीक है okay मैं next कर दूँगी क्योंकि मैं start कर रही हूं ठीक है next कर दिया फिर next कर दिया यह tips है तो हम tips को पढ़ सकते हैं और close भी कर सकते हैं ठीक है मैं इसको close करती है अब यह देखो 2P tube dext इसका logo देखो किस से रखा है यह blue color का है और file पर जाएंगे और new project पर click करेंगे और यह project का नाम लिखेंगे अपना नाम लिखेंगे टैग लिख सकते हैं और x और y access set कर सकते हैं background set कर सकते हैं ठीक है ना suppose कर आपने green करा तो जैसी मैं ok करूंगी तो यह आ गया अब यह देखो file है edit है import है modules है और देखो कितनी सारी animations के लिए player है कि आप किस तरह से player कर सकते हैं ठीक है अब इसके बारे में पढ़ेंगे यह just install कि other software 2p 2d animation software ठीक है okay thank you so much I hope this small video will help you okay bye